दोस्तों, Xiaomi के Mi A2 device में अगस्त का सिक्योरिटी पैच अपडेट आ चुका है। मैं आपको दिखाता हूँ दोस्तों, चलिए। ये आपको सिस्टम में जाना है और सिस्टम अपडेट में जाना है। यहाँ पर आपको ये दिख जाएगा, देखिए आप 26 MB का अपडेट है दोस्तों और ये इन्फॉर्मेशन लिखी गई है, आप चाहे तो वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं। दोस्तों, ये 24 अगस्त को हमें रिसीव हुआ है अपडेट और काफ़ी लेट आया है दोस्तों ये अपडेट अभी इस बार Xiaomi की तरफ से। और दोस्तों, अगर इस अपडेट के फीचर की बात करूँ तो इसमें कोई हमें नया खास फीचर देखने को नहीं मिलता है। और दोस्तों, लास्ट के दो तीन महीनों से मैं किसी अपडेट पर वीडियो भी नहीं बना रहा क्योंकि इनमें हमें कुछ खास इंप्रूवमेंट देखने को नहीं मिलता है। लेकिन दोस्तों, इस वाले अपडेट में हमें जुलाई वाले अपडेट की अपेक्षा बैटरी लाइफ ज़्यादा देखने को मिलती है। जुलाई वाले अपडेट में दोस्तों बैटरी लाइफ थोड़ी कम लगी मुझे। इस बार के अपडेट में मुझे बैटरी लाइफ के रिलेटेड कोई इशू नहीं नजर आया। तो दोस्तों M I A two users के लिए पॉजिटिव पॉइंट होगा। और दोस्तों, इसमें एक रिकॉर्डिंग का फीचर आया था अगले दो तीन अपडेट पहले। तो दोस्तों, आप ये देख सकते हैं मैंने अपडेट डाउनलोड कर लिया है और डाउनलोड इंस्टॉल हो रहा है अपडेट और ऑप्टिमाइज हो रहा है ऑटोमेटिक। तो दोस्तों, अब रीस्टार्ट का ऑप्शन आ चुका है, मैं फ़ोन को रीस्टार्ट कर लेता हूँ। और दोस्तों, मैंने फाइनली फ़ोन को रीस्टार्ट कर लिया है। ये देखिए दोस्तों, आप फिनिशिंग सिस्टम अपडेट लिखा आ रहा है। अभी सिस्टम अपडेट फिनिश होने वाला है, ये कंप्लीट पूरी तरह से सेटअप हो रहा है अभी। अपडेट तो दोस्तों कंप्लीट हो चुका था और रिबूट हो चुका था। ये देखिए दोस्तों, सिस्टम अपडेट कंप्लीट हो चुका है। मैंने दोस्तों इस डिवाइस को 24 तारीख को अपडेट किया था। और दोस्तों, ये एंड्रॉइड वर्जन 10 और एंड्रॉइड सिक्योरिटी पैच लेवल अगस्त का दिखा रहा है। देखिए आप, एंड्रॉइड सिक्योरिटी पैच लेवल 5 अगस्त 2020 लिखा गया है दोस्तों, देखिए आप। और बाकी की इन्फॉर्मेशन है दोस्तों, आप पढ़ सकते हैं चाहे तो वीडियो को पॉज करके। और दोस्तों, आपको एक एक और न्यूज बताना चाहता हूँ, वो एम आई ए सीरीज वालों के लिए बैड न्यूज कही जाएगी, क्योंकि दोस्तों एम आई ने अपनी ए सीरीज के जो अगले फ़ोन है एम आई ए फोर वगैरह, तो उनके लिए काम करना बंद कर दिया है। दोस्तों, मैंने ये न्यूज जी एस एम एरिना पर पढ़ी थी। आप देख सकते हैं दोस्तों स्क्रीन पर ये इस टाइप से G S M arena dot com पर ये खबर मैंने पढ़ी थी, तो मैंने आपको बता दिया। दोस्तों, एम आई की ए सीरीज पसंद करने वालों के लिए ये बहुत बुरी खबर है देखा जाए तो, क्योंकि इसमें दोस्तों एम आई के अगली ए सीरीज के फ़ोन नहीं आने वाले हैं। और दोस्तों, काफ़ी पॉपुलर सीरीज रही है ये और काफ़ी अच्छे डिवाइस आते थे दोस्तों। मुझे पर्सनली काफ़ी अच्छे लगते हैं इस सीरीज के डिवाइस और मैंने खुद ने personally M I A two device को काफ़ी टाइम तक यूज़ किया है दोस्तों। काफ़ी अच्छे डिवाइस होते हैं, बस इनमें कुछ कमियां रह जाती है, इस वजह से फ़ोन चल नहीं पाते। जैसे कभी किसी फ़ोन में कुछ कमी या कभी किसी फ़ोन में कुछ कमी, तो उस तरीके से चल नहीं पाते। जैसे कि दोस्तों, आपने एम आई ए थ्री में सेवन ट्वेंटी पी पैनल देखा होगा, हालांकि वो सुपर एल मोड था दोस्तों, लेकिन कहीं ना कहीं कस्टमर को वो प्रॉब्लम नजर आती है। फिर भी दोस्तों स्टॉक एंड्रॉइड लवर्स ने तीनों मॉडल को खरीदा है। एम आई ए भी खूब बिका था, एम आई ए टू भी खूब बिका था और एम आई ए थ्री भी खूब बिका था। जिनको स्टॉक एंड्रॉइड की वैल्यू पता है दोस्तों, उन्होंने इसको खरीदा ही था कॉम्प्रोमाइज करके। दोस्तों, मैंने भी M I A two device खरीदा था कॉम्प्रोमाइज करके, क्योंकि इसमें मुझे दो कमियां नजर आई थी मोस्टली। इसमें दोस्तों माइक्रो एस डी कार्ड और बैटरी की मुझे बहुत ज़्यादा कमी नजर आई थी।
तो दोस्तों मुझे ये दो पॉइंट नज़र आए थे, फिर भी मैंने इसे खरीदा क्योंकि इसमें स्टॉक एंड्रॉइड और बाकी ओवरऑल स्मूथ एक्सपीरियंस और शानदार परफॉर्मेंस हमें देखने को मिल जाती है। तो दोस्तों ये काफ़ी अच्छी सीरीज़ थी, अगर आप टेक्नोलॉजी में इंटरेस्ट रखते हैं तो आप इस सीरीज़ के बारे में अच्छे से जानते ही होंगे। दोस्तों हो सकता है ये मेरा last video M I A series के लिए, शायद मैं आगे वीडियो नहीं बनाऊँ क्योंकि दोस्तों अपडेट्स हमें शायद मिलना बंद हो सकते हैं एम आई ए टू में तो। एम आई ए थ्री में तो दोस्तों हमें मिलेंगे ज़रूर। एम आई ए वन में दोस्तों जिस तरह से अपडेट बंद हुए थे उस तरह से हो सकता है दो साल के बाद ये अभी अपडेट इसमें एम आई ए टू में बंद हो जाए। तो बस ये मेरा लास्ट वीडियो हो सकता है, शायद अगस्त के बाद अपडेट आना बंद हो जाए। अगर आते रहते तो काफ़ी अच्छी बात है दोस्तों, बाकी कुछ कह नहीं सकते। तो दोस्तों फाइनली आपका कोई सवाल और सुझाव हो तो कमेंट ज़रूर करें। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।